जय हिंद मित्रों। तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या कवर किया था? लास्ट क्लास में हमने बेसिक डेफिनेशंस कवर की थी। उनके साथ ही साथ हमने जो फार्मिंग के सिस्टम्स होते हैं, फार्मिंग के जो टाइप्स होते हैं, हमने उनको कवर किया। अब आज की क्लास में हम क्या कवर करने जा रहे हैं? आज की क्लास में फर्दर हम कवर करेंगे, पहले क्रॉपिंग पैटर्न को कवर करेंगे, फिर उसके बाद हम Crops पर आएंगे। ठीक है, तो क्रॉपिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो भाई इंडिया में ना तीन Cropping Seasons होते हैं जब फसलें आपकी बोई जाती हैं। पहला सीजन होता है रबी का, दूसरा होता है खरीफ का और तीसरा होता है जायद का। हम स्टार्ट करते हैं खरीफ के साथ। ठीक है, तो ये जो खरीफ की क्रॉप होती है ना, ये one of the major three cropping session seasons होते हैं जो इंडिया में होते हैं। कब स्टार्ट होता है ये? खरीफ का सीजन आपका स्टार्ट होता है मई में, अराउंड मई के आसपास होता है, और सबसे लास्ट में कब तक खत्म होता है? ये जनवरी तक खत्म होता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि भाई ये आपका पूरे छः महीने गुजरता है, मई से लेके जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, नौ महीने, नहीं, ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये आपका रीजन टू रीजन वेरी करता है। हर रीजन में बारिश अलग अलग टाइम पे आती है, है ना। तो जनरली क्या है, मई या फिर जून के आसपास स्टार्ट होता है, या फिर किसी एरिया में जब भी आपकी रेनफॉल होती है तब। ठीक है, तो मई या जून में स्टार्ट हुआ, अक्टूबर से ये आपका खत्म होना स्टार्ट हो जाता है, जनवरी तक ये है पूरी तरह खत्म हो जाता है। तो जब भी साउथ वेस्ट मानसून की पहली फुहारें जिस भी रीजन में पड़ती हैं, है ना, आपको पता होगा भाई केरल में मई के एंड में, जून की स्टार्टिंग में आता है, फिर उसके बाद में बाकी ऐसे पूरे वेस्टर्न कोस्ट से ऊपर की तरफ होता हुआ ऐसे जाता है, है ना। अलग अलग ब्रांचेस होती है, क्लाइमेटोलॉजी में हम पढ़ेंगे, क्लाइमेट एंड मानसून में। लेकिन इतना पता है कि भाई फर्स्ट जून के आसपास जो है ये आता है। ठीक है, साउथ वेस्ट मानसून जो आता है तो भाई आपका मई के एंड में और जून की स्टार्टिंग से ये फसल जो है वो बोनी स्टार्ट हो जाती है, और उसके बाद अक्टूबर से लेकर नवंबर, दिसंबर, जनवरी के बीच में इस फसल को एरिया के हिसाब से काटा जाता है। ठीक है, मई, जून, जुलाई में इसको बोया जाएगा और उसके बाद में अलग अलग जगह पर काटा जाएगा। तो ये आपके मई जून वाले कौन कौन से एरियाज हैं? तो ये वाले एरियाज आपके साउथ वेस्ट मानसून से सबसे ज्यादा इंपैक्ट होते हैं, लाइक महाराष्ट्र और जो हमारा वेस्टर्न घास घाट वाले इलाके हैं। ये कुछ इलाके हैं जहां पर हमारे वेस्टर्न घास प्लस वेस्टर्न कोस्ट भी आ गया। ये कुछ इलाके हैं जहां पर क्या होता है भाई, जहां पर मई जून जुलाई में हमारी फसल बोई जाती है। ठीक है, ये आइडियल माने जाते हैं सीडिंग के लिए क्योंकि Crops को ना एक वार्म टेम्परेचर चाहिए होता है, थोड़ा सा गर्म टेम्परेचर प्लस ह्यूमिड। ह्यूमिड का मतलब ह्यूमिडिटी यानी कि मॉइस्चर, है ना, बारिश से मॉइस्चर आता है तो उनको प्रॉपर मॉइस्चर भी चाहिए होता है, ह्यूमिड टेम्परेचर चाहिए होता है, ज़्यादा गर्मी भी नहीं और ज़्यादा सर्दी भी नहीं। तो एक प्रॉपर जर्मिनेशन के लिए यानी कि जो फसल होती है उनके बीज जो होते हैं वो प्रॉपर अंकुरित कब होंगे? तभी होंगे जब उनको एक आइडियल सुटेबल टेम्परेचर मिलेगा। तो भाई कौन कौन सी Major Crops उगाई जाती हैं इस सीजन में? पैडी यानी कि चावल, सोयाबीन, पिजल्टी, ग्रीन ग्राम, पीस, कॉटन, इसके अलावा आपकी मेज यानी कि कॉर्न हो गया, ठीक है, और ज्वार, बाजरा, तुअर यानी कि अरहर की दाल, ठीक है, मूंग, उड़द, कॉटन, जूट और हाँ, और ग्राउंडनट हो गया, सोयाबीन हो गया यानी कि मूंगफली, ठीक है, ग्राउंडनट को भी इसी सीजन में उगाया जाता है, ठीक है। अब इसके बाद में क्या होता है भाई, आ, एक और पॉइंट मैं आपको जोड़ना चाहूंगा, वो ये कि जो पैडी के कल्टीवेशन के लिए कौन कौन से एरियाज हैं इंडिया में, है ना, राइस ग्रोइंग रीजन्स भी आ जाते हैं हमारे, वो कौन कौन से हैं? देखो असम, असम में राइस उगाया जाता है, वेस्ट बंगाल में जो कोस्टल रीजन्स हैं, कहाँ कहाँ के, उड़ीसा के, आंध्र प्रदेश के, तेलंगाना के, ठीक है, और उसके साथ तमिलनाडु के, ठीक, केरला भी काउंट कर लेंगे और महाराष्ट्र, ये कोस्टल एरियाज है, यहाँ पर भी उगाया जाता है। लेकिन पंजाब और हरियाणा दो ऐसे स्टेट्स हैं जो कि यहाँ के लिए सुटेबल नहीं है, यानी कि जो पैडी कल्टीवेशन के लिए सुटेबल नहीं है, लेकिन प्रॉपर इरिगेशन की फैसिलिटीज की वजह से यहाँ पर भी चावल उगाया जा रहा है। उसके साइड इफेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा हैं, जो ज़मीन है, जो मिट्टी है, वो सलाइन होती जा रही है। क्यों? क्योंकि एक्सेसिव जब आप इरिगेशन करते हो, जब आप एक्सेसिव, अ, फर्टिलाइजर्स का और बाकी चीज़ों का इस्तेमाल करते हो, तो ज़मीन पे एडवर्स इफेक्ट पड़ते ही पड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस सिचुएशन में क्या होता है, इस सिचुएशन में ज़मीन में सैलिनेशन बढ़ता जा रहा है, तो उसकी वजह से बोला जा रहा है कि भाई आप जिप्सम ऐड कीजिए, मिट्टी के अंदर जिप्सम ऐड करेंगे तो उसकी सैलिनिटी कम होगी। प्लस गवर्नमेंट की जो एडवाइजरीज है वो भी यही है कि भाई आप ज़्यादा वाटर इंटेंसिव जो फसलें हैं उनको ना उगाएं, क्योंकि वैसे ही एरिया में पानी की कमी रहती है, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और आता है, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आता है कि भाई तीन आपकी क्रॉप्स का टाइप होता है, पैडी की तीन क्रॉप्स होती हैं, एक का नाम है अस, एक दूसरे का नाम है अमन और तीसरी का नाम है बोरो। ये तीन आपकी चावल की यानी कि पैडी के टाइप्स होते हैं। इनको कहाँ उगाया जाता है? इनको असम, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा, यहाँ पे इन तीनों को उगाया जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, काफी बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट अब हम आते हैं राबी क्रॉप पे, ठीक है। राबी जो एग्रीकल्चर क्रॉप्स होती है ना, इनको कब प्लांट किया जाता है? ये जनरली आपकी प्लांट की जाती है अक्टूबर से, ठीक है, अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक इनको प्लांट किया जाता है, यानी कि सर्दी जैसे स्टार्ट होती है वैसे इनको बोया जाता है, और फिर उसके बाद इनकी हार्वेस्टिंग होती है समर में।
है ना। समर में कब? होली के बाद, अप्रैल से लेके जून के बीच में, तब इनकी हार्वेस्टिंग होती है। लेकिन अब क्या होता है कि भाई अगर मान लीजिए अभी कुछ टाइम पहले बारिश बहुत हो रही थी, मैं नोएडा में हूँ तो यहाँ काफ़ी बारिश हो रही थी, मेरे होम टाउन ग्वालियर में तो वहाँ पे भी काफ़ी बारिश हुई। तो जब वो बारिश आपकी एक सर्टेन लेवल तक आती है, उस केस में जो आपकी रबी की क्रॉप्स होती है उनको डैमेज कर देती है। यानी कि जो विंटर रेन होती है, विंटर रेन आपकी रबी की क्रॉप्स को डैमेज कर देती है, सही नहीं होती उसके लिए। लेकिन उसी टाइम पे जो आपकी खरीफ की क्रॉप्स उग रही होती हैं उनके लिए जो विंटर रेन होती है वो काफ़ी बेनिफिशियल होती है, लेकिन मॉडरेट लेवल में, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा होगी तो वो भी डैमेज हो जाएगी। उसके लिए टर्म होता है, उसको कहते हैं मावट, है ना, मावट नाम का टर्म होता है। मावट जो होती है ना वो उन क्रॉप्स के लिए, उनको मैच्योर करने के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है, ठीक है। उसके बाद वीट जो है यानी कि गेहूं, ये इंडिया की सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रबी क्रॉप्स की कैटेगरी में आती है। उसके बाद में बार्ली आ जाता है, ठीक है, मस्टर्ड यानी कि सरसों भी आ जाती है, सरसों के बाद में आपका सीजम आ जाता है, ठीक है, और फिर उसके बाद में मटर आ जाते हैं, चने आ जाते हैं, ये सब आपकी इंपॉर्टेंट रबी की क्रॉप्स है, ठीक है। कहाँ कहाँ पर उगाया जाता है इसको? नदर्न स्टेट्स में और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, सॉरी नॉर्थ वेस्टर्न, नॉर्थ वेस्टर्न में कौन कौन से आ जाते हैं इनमें? इनमें हमारा पंजाब आ गया, हरियाणा आ गया, राजस्थान आ गया, हिमाचल प्रदेश आ गया और जे एंड के आ गया, ठीक है। उसके साथ साथ उत्तराखंड और यूपी तो है ही है। तो ये स्टेट्स है जहां पर रबी की क्रॉप्स उगाई जाती है, ठीक है। अब ये जो नॉर्थ ईस्ट मानसून होता है ये भी इनको बहुत हेल्प करता है। नॉर्थ ईस्ट मानसून बहुत ज्यादा पानी इनको अवेलेबल कराता है, तो विंटर के टाइम में ये इनको काफी ज्यादा हेल्प करता है और ये क्रॉप्स का जो प्रोडक्शन है काफी ज्यादा हाई हो जाता है। और जो ग्रीन रिवॉल्यूशन वाले एरियाज हैं यानी कि वेस्टर्न यूपी हो गया, हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, वहां पर ग्रीन रिवॉल्यूशन की वजह से इन क्रॉप्स को काफी सक्सेस मिली है ना। High yielding variety seeds use हुए हैं, बड़ी बड़ी मशीनरीज यूज की हैं, ऐसी बहुत सारी चीजें यूज की हैं जिसकी वजह से काफी सक्सेसफुल रही। और थर्ड आपका जो सीजन आता है that is जायद। जायद का सीजन का कब आता है? जायद आपका बेसिकली रबी और खरीफ के बीच वाला सीजन हो, इन दोनों के बीच में जो फसलें उगाई जाती हैं वो आपके जायद के सीजन में आती है, ठीक। जायद को जनरली आपके समर के मंथ्स में ही प्लांट किया जाता है, ठीक है। इनको भी रेन फेड यानी कि इनको भी मानसून का पानी चाहिए होता है, ठीक है। अक्टूबर से लेके नवंबर तक इनको मानसून का पानी चाहिए होता है। तो जायद की जो क्रॉप्स हैं उनको नदर्न इंडिया में कब प्लांट किया जाता है?
उनको नदर्न इंडिया में प्लांट किया जाता है, आसपास आपके आ जाता है मार्च से लेके अप्रैल तक, क्योंकि इस टाइम तक क्या होता है, इस टाइम तक आपकी जो रबी की फसल है वो काटी जाने लगी है, तो उसके बाद मार्च और अप्रैल में आपकी जायद की फसल जो है वो उगाई जाती है। इसमें आपकी सब्जियाँ जनरली आ जाती है, वाटरमेलन फल आ जाते हैं, वाटरमेलन, करेला हो गया, मस्क मेलन यानी कि खरबूजा हो गया, खीरे हो गए, ककड़ियाँ हो गई, पोटैटोज, टमाटोज, सन सोयाबीन, सनफ्लावर्स, ये सब आपकी जायद की कैटेगरी में आ जाती है। ठीक है, रीजन टू रीजन रेनफॉल के पैटर्न को देखते हुए जायद की जो आपकी फसलें होती हैं वो थोड़ी बहुत चेंज होती हैं, है ना। जनरली रबी और खरीफ के बीच में स्टार्ट होती हैं। ठीक, रबी की फसल की कटाई हुई, जमीन खाली है, उस टाइम तक आपका क्या है, दो चार महीने के लिए जायद की क्रॉप जो है उनको उगाती है। ये काफी जल्दी मैच्योर होती है, है ना। इनको कौन सा टेम्परेचर चाहिए होता है, इन्हें वार्म टेम्परेचर चाहिए होता है, गर्मी चाहिए होती है, ड्राई वेदर चाहिए होता है। वार्म टेम्परेचर यानी कि ड्राई वेदर इनके ग्रोथ पीरियड के लिए काफी ज्यादा जरूरी होता है। इसके साथ साथ दिन लंबे होने चाहिए, है ना, लॉन्गर डेज, तो ऐसा गर्मियों में ही होता है, लॉन्गर डेज चाहिए होता है इनकी फ्लावरिंग के लिए भी, फलते फूलते हैं ये, है ना। तो इनको समर मंथ भी चाहिए होते हैं, इनको रेनिंग सीजन्स भी चाहिए होते हैं, और ये बहुत जल्दी मैच्योर हो जाती है, काफी जल्दी पकती हैं और खराब भी फिर जल्दी होती है, है ना। पंपकिन यानी कि कद्दू, कुकुम्बर, और क्या बोलते हैं, बिटर गॉर्ड, लौकी वगैरह, ये सब आपकी जायद की क्रॉप है जो जायद सीजन में उगाई जाती है। वो Major Crops की बात करते हैं इंडिया की। क्रॉप वाइज अगर देखें तो सबसे पहले राइस आ जाता है, व्हीट, मिलेट्स यानी कि मोटा अनाज, मेज यानी कि कॉर्न और पल्सेस यानी कि दालें। सबसे पहले राइस की बात हम करें, है ना। राइस जो है भाई वो हमारी कंट्री का स्टेपल फूड है। स्टेपल यानी कि जो डेली डाइट में यूज किया जाता है। डेली डाइट में स्टेपल फूड के तौर पे majority of the people of India rice को यूज करते ही करते हैं। इंडिया जो है वो सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, है ना। इंडिया राइस का सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर भी है वर्ल्ड में आफ्टर चाइना। चाइना जो है भाई वो फर्स्ट नंबर पे आता है। अब राइस जो है भाई हमारा खरीफ की कैटेगरी में आता है। अभी मैंने आपको बताया था पैडी भी बोलते हैं ना, तो राइस हमारा खरीफ की कैटेगरी में आता है। इसको हाई टेम्परेचर चाहिए होता है उगने के लिए, हाई टेम्परेचर। हाई टेम्परेचर मतलब कितना, 25 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर, इतना इसको टेम्परेचर चाहिए। हाई ह्यूमिडिटी भी चाहिए भाई, यानी कि मॉइस्चर ज़्यादा होना चाहिए, पानी ज़्यादा होना चाहिए, ये भी इसको चाहिए होता है। और एनुअल रेनफॉल है ना, एनुअल रेनफॉल कितनी चाहिए इसको, तकरीबन 100 सेंटीमीटर से ऊपर, यानी कि ऐसे एरियाज में होता है जहां पर एनुअल रेनफॉल आपकी 100 सेंटीमीटर से ऊपर आती है। तो जनरली इसको कहाँ उगाया जाता है? जनरली आपके जो नदर्न पार्ट्स हैं, नदर्न पार्ट्स हो गए, आपके जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट्स हो गए, यहाँ पर उगाया जाता है, ठीक है। ये कुछ एरियाज हैं, ये कोस्टल एरियाज हैं, दोनों साइड के अगर आप देखेंगे तो दोनों साइड के कोस्टल एरियाज हैं, यहाँ पर भी राइस को उगाया जाता है। कोस्टल एरियाज प्लस ये डेल्टाइक रीजन हो गए, डेल्टा वाले इलाके। अब सबसे टॉप मोस्ट भाई राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है? तो that is West Bengal. West Bengal भाई आपका नंबर वन पे है राइस प्रोड्यूस करने, ठीक है। उसके बाद कौन सा आ जाता है भाई? उसके बाद आ जाता है पंजाब। पंजाब सेकंड नंबर पे चल रहा है सरप्राइजिंगली, ठीक है। फिर हमारा यूपी आ जाता है, यूपी के बाद आंध्र प्रदेश और फिर बिहार। ये स्टेट्स आपके टॉप राइस प्रोड्यूसिंग स्टेट्स में आते हैं। अब जैसा मैंने आपको अभी बताया था कि भाई ट्यूबवेल्स, ट्यूबवेल्स के होने की वजह से प्लस कैनाल इरिगेशन होने की वजह से जो आपके नॉर्थ इंडिया के इलाके हैं, है ना, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, ये जो इलाके हैं और ये वेस्टर्न यूपी का जो पार्ट हो गया, यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर भी आपकी पैडी का कल्टीवेशन किया जा रहा है, ठीक है। ये लेस रेनफॉल वाले इलाके में आते हैं। अगर हम ईस्ट इंडिया से कंपैरिजन करें तो ये आपके लेस रेनफॉल वाले इलाके आते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर काफी ज्यादा कल्टीवेशन किया जा रहा है, ठीक है। सो ये था भाई हमारा पूरा चावल। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं वीट यानी कि गेहूं। तो ये सेकंड मोस्ट सीरियल क्रॉप है, यानी कि खाने के लिए अनाज की कैटेगरी में आती है, हम लोग इसको खाने के लिए यूज में करते हैं। मेन फूड क्रॉप है, कहाँ कहाँ पर? नॉर्थ इंडिया में और नॉर्थ वेस्ट इंडिया में। नॉर्थ इंडिया और नॉर्थ वेस्ट इंडिया की ये मेन स्टेपल में काउंट की जाती है। जो हम लोग रोटियां खाते हैं जनरली वो आपकी वीट की ही बनी होती है। अभी ये राबी की कैटेगरी में आती है, जैसा मैंने आपको पहले बताया था, राबी की कैटेगरी में आती है और इसको लेकिन चाहिए होता है कूल ग्रोइंग सीजन। अभी अगर आप देखोगे थोड़ा आप इस एरिया में निकल जाओगे तो आपको जो गेहूं की फसल है वही चारों तरफ दिखाई देगी। होली जब आती है तब इनकी बालें जो होती हैं, ये गेहूं की बालें होती है ना, इनको हम लोग क्या करते हैं, होलिका में जलाते हैं, फिर घर पे आके इनको भूंज के खाते हैं। तो कूल ग्रोइंग सीजन चाहिए होता है इनको और एक ब्राइट सनशाइन, यानी कि अभी आप देखोगे तो अभी जो धूप है ना वो चटक निकलने लगी है एकदम, और गर्मी थोड़ी सी बढ़ने लगी है। यानी कि आज मैंने टेम्परेचर देखा तो वो अराउंड ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस था। तो इनको पकने के टाइम में, राइपनिंग के टाइम में इनको दस डिग्री से लेके पंद्रह डिग्री सेल्सियस तो चाहिए ही चाहिए होता है। उससे कम होगा तो फिर नहीं, सॉरी पकने के टाइम में नहीं, सोइंग के टाइम जब इनको बोया जाता है तो उस टाइम पे दस से पंद्रह डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर होना चाहिए, और इनको पकने के लिए इक्कीस से लेके छब्बीस डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर, तो आज बीस से लेके बाईस टेम्परेचर था आज का, ठीक है। तो राइपनिंग के लिए और हार्वेस्टिंग के लिए, प्लस हार्वेस्टिंग यानी इनकी की कटाई के लिए आपको इतना टेम्परेचर चाहिए जो अभी चल रहा है, ठीक है। और सनशाइन तो ब्राइट चाहिए ही चाहिए। अब इनको एनुअल रेनफॉल कितना चाहिए, तो इनको एनुअल रेनफॉल चाहिए पचास से लेके पचहत्तर सेंटीमीटर, ठीक है। और रेनफॉल जो है वो सारे एरियाज में इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होनी चाहिए पूरे ग्रोइंग सीजन में, कभी थोड़ी हो गई, थोड़ी हो गई, थोड़ी हो गई, इस तरीके से।
दो इंपॉर्टेंट वीट ग्रोइंग जोन्स आते हैं हमारी कंट्री में। पहला तो भाई हमारा ये वाला आ जाता है, ये इंडो गैंगेटिक रीजन आ जाता है, इसको गंगा सतलज प्लेन्स भी हम कहते हैं, ठीक है। और दूसरा ये कुछ पॉकेट्स आपको दिख रही है, ये पॉकेट्स आ जाती हैं भाई हमारी डेक्कन की। डेक्कन की हमारे ब्लैक सॉइल वाले जो एरियाज हैं यहाँ पर भी कुछ पॉकेट्स आ जाती है, यहाँ पर भी गेहूँ उगाया जाता है। अब अगर हम मेजर वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट्स की बात करें तो उसमें तो भाई काफी सारे आ जाते हैं, लाइक हमारा पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, यूपी हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, राजस्थान हो गया। लेकिन अगर हम रैंकिंग की बात करते हैं तो सबसे पहले रैंकिंग है यूपी की, यूपी के बाद Punjab, then MP, then Haryana and then Rajasthan. ये प्रॉपर एक ऑर्डर है रैंकिंग के हिसाब से। अब नेक्स्ट आता भाई हमारा मिलेट्स। मिलेट्स यानी कि कोर्स ग्रेन, कोर्स ग्रेन यानी कि मोटा अनाज जो हमारे पूर्वज पहले इस्तेमाल करते थे। हम इतना ज़्यादा गेहूं इस्तेमाल नहीं करते थे, है ना। पहले क्या होता था भाई, मोटा अनाज जो है ज़्यादा यूज़ किया जाता था, और अभी भी अगर आप देखोगे तो लोग क्या है इन्हीं अनाजों को इस्तेमाल कर रहे हैं। हम क्या करते हैं, जैसे मैं क्या करता हूँ, मैं आपको बेसिकली बताऊँ तो अगर मुझे आटा चाहिए तो मैं पाँच के जी तो गेहूँ लेता हूँ, शरबती गेहूँ, जनरली अशोकनगर साइड का या फिर आ, हमारे पास में कई एरिया है वहाँ पर शरबती गेहूँ होता है, ठीक है। तो पाँच के जी भाई ये हो गया। फिर उसके बाद में क्या किया जाता है, मैं उसमें एक के जी तो रागी जोड़ लेता हूँ, ठीक है, एक के जी फिर उसमें मैं सोयाबीन जोड़ लेता हूँ, एक के जी जौ, एक के जी जवार, और एक के जी क्या करता हूँ मैं, एक के जी मतलब इस तरह की एक, हाँ बाजरा, बाजरा कर लेता हूँ। प्रॉपर पाँच पाँच का रेशियो बन जाता है, तो काफ़ी रोटी काफ़ी बढ़िया बनती है। तो मिलेट्स यानी कि मोटा अनाज, कौन कौन से मिलेट्स आ जाते हैं भाई? मिलेट्स आ जाते हैं हमारे जवार, ठीक है, बाजरा, रागी, ये हमारी कंट्री के इंपॉर्टेंट मिलेट्स की कैटेगरी में आते हैं। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट कैटेगरीज में आते हैं। अब इनको कोर्स ग्रेन कहा जाता है, लेकिन इनकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है। तो अभी मैंने आपको बताया था आजकल जो ज़्यादातर लोग हैं वो इन्हीं अनाजों को इस्तेमाल कर रहे हैं, इनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम रागी की बात करें, है ना, अगर आप साउथ इंडिया में जाओगे, जैसे लाइक मैं बैंगलोर गया था मेरी इंटर्नशिप के लिए, तो वहाँ पर ना रोड साइड में खाने के लिए आपको ऐसे रागी की बॉल्स मिलती थी, ऐसे बॉल्स बना के देते थे, तो उनको लोग खाते थे सब्जियों के साथ या बाकी चीज़ों के साथ में। तो रागी की अगर हम बात कर रहे हैं तो रागी में आयरन काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है, कैल्शियम भी ज़्यादा होता है उसमें, और बाकी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के साथ साथ रफेज यानी कि फाइबर, फाइबर कंटेंट भी रागी में काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। और फिर अगर हम ज्वार की बात करें तो ज्वार जो है ये इंडिया के रिस्पेक्ट में थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप है, है ना, एरिया एंड प्रोडक्शन के हिसाब से, एरिया प्लस प्रोडक्शन के हिसाब से ज्वार इंडिया की थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप है। ये रेन फेड क्रॉप है, यानी कि इसको पानी चाहिए होता है बारिश का, ठीक है, बारिश का पानी चाहिए होता है। और ये जनरली आपके आ, क्या बोलते हैं, ऐसे एरियाज में उगाई जाती है जहाँ पर इरिगेशन की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि रेन फेड है तो पूरा पूरा पानी इसको जो है बारिश का ही मिल जाता है, तो इरिगेशन की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती। मेजर ज्वार प्रोड्यूसिंग स्टेट्स की अगर हम बात करें तो भाई कौन कौन से स्टेट्स आ जाते हैं? मेजर ज्वार प्रोड्यूसिंग स्टेट्स में आपका आ जाता है राजस्थान, राजस्थान प्लस उसके बाद यूपी, नहीं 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 सॉरी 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 ऑर्डर गलत, सबसे पहले आएगा महाराष्ट्र, फिर आएगा कर्नाटक, फिर उसके बाद आएगा आंध्र प्रदेश, फिर आएगा मध्य प्रदेश। ये सारे के सारे स्टेट्स जो हैं ये क्या करते हैं, ये ज्वार प्रोड्यूसिंग की इनकी रैंकिंग है। फिर उसके बाद आ जाता है भाई बाजरा। हम बाजरा की बात कर लेते हैं, बाजरा तो मेरे एरिया में बहुत ज्यादा हो, ठीक है। बाजरा, ये तो बाजरा जो है ये कहाँ कहाँ इसका क्या सिनेरियो है, ये जनरली आपका सैंडी सॉइल्स पे, यानी कि जो रेतीली मिट्टी होती है ना वहां पर उगाया जाता है। Sandy soil plus shallow black soil, ये जो बुंदेलखंड, ग्वालियर, धौलपुर, चंबल वाला इलाका है, यहाँ पर आपको ब्लैक सॉइल जो है वो भी देखने को मिलेगी, वहां पर सैंडी सॉइल भी मिलती। तो इन दोनों एरियाज में क्या है भाई, आपके बाजरा बहुत ज्यादा उगाया जाता है। राजस्थान में काफी बाजरा उगाया जाता है, उसके बाद में यूपी, फिर आ जाता है महाराष्ट्र, फिर आ जाता है गुजरात और फिर आ जाता है हरियाणा, यहाँ पर बाजरा उगाया जाता है। और फिर मैं रागी के बारे में आपको बता रहा था, तो रागी जो है ये आपकी किस एरिया को बिलोंग करती है, ये ड्राई रीजन्स को बिलोंग करती है, ठीक है। और कौन कौन सी सॉइल्स पर अच्छे से उगती है, रेड सॉइल पे, ब्लैक सॉइल पे, ये भी रेतीली जो मिट्टी होती है सैंडी उस पर उगती है, लोमी जो आपकी चिपकी वाली मिट्टी होती है उस पर भी, और शैलो ब्लैक सॉइल पे भी रागी आपका अच्छे से उगती है। तो यानी डेक्कन वाले एरियाज में इसका प्रोडक्शन काफी अच्छे से होता है। अगर हम रागी की बात करें तो भाई रागी के मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन कौन से हैं, तो that is Karnataka, फिर तमिलनाडु, ठीक है, फिर आ जाता है हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, सिक्किम भी आ जाता है, सिक्किम के बाद में आ जाता है झारखंड, और झारखंड के बाद में आ जाता है अरुणाचल प्रदेश। ये कुछ स्टेट्स हैं जहां पर आपके रागी को प्रोड्यूस किया जाता है रैंकिंग के ऑर्डर। फिर टेम्परेचर कितना चाहिए होता है, तो भाई 27 से लेके 32 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर चाहिए होता है। रेनफॉल चाहिए होती है एनुअली 50 से लेके 100 सेंटीमीटर के बीच में। सॉइल मैंने आपको बता ही दिया, एलुवियल सॉइल जो होती है, पुअर एलुवियल सॉइल यानी कि जो पुरानी वाली, उस पर भी उगाती है, ठीक है। लोमी जो सॉइल है उस पर भी उगाती है, ठीक है। ये लेस सेंसिटिव होती है सॉइल डेफिशिएंसीज के लिए, यानी कि मोटा अनाज जो है वो आपकी ऐसी जगहों पर भी हो जाता है जहां पर सॉइल में ज्यादा न्यूट्रिएंट्स नहीं होते, ठीक है। इसीलिए ये आपके ऐसे एरियाज में जहाँ पर पानी कम होता है वहां पर भी उगाते हैं। तो ओवरऑल अगर हम मिलेट्स की बात करें, अभी हमने इंडिविजुअल मिलेट्स पर देखा, अगर हम ओवरऑल की बात कर रहे हैं तो सबसे ज्यादा मोटा अनाज आपका होता है राजस्थान में, फिर कर्नाटक में, उसके बाद महाराष्ट्र में, फिर होता है एमपी में और फिर होता है यूपी में। ये ओवरऑल रैंकिंग, ठीक है। ज्वार की बात करें भाई, ज्वार कहाँ कहाँ होता है, तो ज्वार होता है सबसे पहले महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा, उसके बाद होता है कर्नाटक में, उसके बाद होता है मध्य प्रदेश में, उसके बाद होता है तमिलनाडु में और फिर आंध्र प्रदेश में।
इसी के साथ साथ हम बाजरा की बात कर रहे थे, बाजरा की रैंकिंग की बात करें तो you sorry Rajasthan सबसे ऊपर राजस्थान है, उसके बाद यूपी, उसके बाद गुजरात, फिर मध्य प्रदेश और फिर आ, हरियाणा। हाँ पंजाब नहीं हरियाणा, ठीक है। ये पूरा हमारा मिलेट्स का सिनेरियो था। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं मेज की। मेज बेसिकली क्या है, क्या है ये होता है आपका कॉर्न यानी कि भुट्टा, है ना। तो ये क्रॉप है, ये आपकी क्रॉप फूड के तौर पर भी इस्तेमाल होती है, खाने के तौर पे, और फॉडर के तौर पे भी, यानी कि चारे के तौर पे, यानी कि डायरेक्टली हम इसे भी कंज्यूम कर सकते हैं और डायरेक्टली इसको हम अपने जानवरों को भी खिलाने के लिए यूज कर सकते हैं। ये खरीफ क्रॉप की कैटेगरी में आती, खरीफ की कैटेगरी में आती है। टेम्परेचर इसको चाहिए होता है 21 डिग्री सेल्सियस से लेके 27 डिग्री सेल्सियस, और ये आपकी ओल्ड एलुवियल सॉइल पे, यानी कि जो आपका आ, क्या बोलते हैं ओल्ड एलुवियल सॉइल जो होती है उस पर अच्छे से उगती है। कुछ स्टेट्स में लाइक बिहार, यहाँ पर इसको रबी के सीजन में भी उगाया जाता है, ठीक है। मॉडर्न इनपुट्स का यूज करके like high yielding variety seeds हो गए, फर्टिलाइजर्स हो गए और इरिगेशन टेक्निक्स को यूज कर करके इसका जो प्रोडक्शन है वो काफी ज्यादा बढ़ा दिया गया। मेजर स्टेट्स की बात करें तो भाई कर्नाटक सबसे पहले आ जाता है, उसके बाद एमपी आ जाता है, नहीं उसके बाद महाराष्ट्र आता है, फिर अब भाई हमारा एमपी आता है, फिर तमिलनाडु, फिर तेलंगाना, ठीक है। ये कुछ आपके स्टेट्स हैं जहां पर सबसे ज्यादा मेज प्रोड्यूस किया जाता है। एंड ओवरऑल देखा जाए तो इंडिया सेवंथ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, सेवंथ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मेज के लिए इंडिया, ठीक है, इन द वर्ल्ड. फिर आ जाते हैं भाई पल्सेस। पल्सेस मतलब दालें। पल्सेस को कितना टेम्परेचर चाहिए होता है? पल्सेस को चाहिए होता है 20 से लेके 27 डिग्री सेल्सियस। रेनफॉल कितनी? कम रेनफॉल चाहिए होती है, पचास, पच्चीस से लेके 60 सेंटीमीटर एनुअल रेनफॉल। ये भी आपकी जो सैंडी लोमी सॉइल होती है उसमें अच्छे से उग जाती है। रेतीली चिपकी जो मिट्टी होती है, रेतीली भी और थोड़ी लोमी टाइप की, इसमें उगाती है। अब ओवरऑल अगर हम टॉप पल्स प्रोड्यूसिंग स्टेट्स की बात करें तो सबसे ज्यादा पल्स प्रोड्यूस करते हैं मध्य प्रदेश, उसके बाद आ जाता है राजस्थान, फिर महाराष्ट्र, फिर यूपी और फिर कर्नाटक। ये आपके मेजर पल्स प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं। इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पल्सेस का, मतलब सबसे ज्यादा पल्सेस हम उगाते हैं और उसके साथ साथ कंज्यूमर भी है, और सबसे ज्यादा पल्सेस कंज्यूम भी हम ही करते हैं, हम उगाते भी हैं इसीलिए वही हम कंज्यूम भी करते हैं, सीधी सी बात है। अब सबसे ज्यादा कंज्यूम क्यों करते हैं? क्योंकि इंडिया मेजरली देखा जाए तो काफी हद तक वेजिटेरियन स्टेट है और पल्सेस जो है वो प्रोटीन का सोर्स होती है। तो हमारी वेज जो डाइट में, हमारी वेजिटेरियन डाइट में दालों को प्रोटीन की सोर्स के तौर पे काफी ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। कौन कौन सी पल्सेस आ जाती है भाई? हमारी तुअर की दाल आ गई, ये हम जनरली यूज करते हैं, ठीक है। उड़द की दाल हो गई, ठीक, मतलब सभी हो गई ये, राजमा, मलका मसूर, काबुली चना, साबुत मूंग, साबुत मसूर, हरा चना, काला चना, सोयाबीन, लाल लोबिया, लोबिया, मटकी, कुल्थी, हरी मटर, सफेद मटर, मटर दाल और ये वाल, तिल, पोहा, मटर वगैरह, ये सारी की सारी जो है आपकी, ये आपकी आ जाती है पल्सेस की कैटेगरी में।
अब अगर तुअर की दाल यानी कि अरहर की दाल को हटा दिया जाए, अरहर की दाल को हमने एक साइड रख दिया और बाकी सारी दालों को अगर देख लिया जाए तो ये बाकी सारी की सारी जो दालें होती हैं ये लेग्यूमिनस की कैटेगरी में आती है। लेग्यूमिनस क्या होता है? लेग्यूमिनस यानी कि ये इनकी जो रूट्स होती हैं उन पे इस तरह के नोट्स रहते हैं। ये नोट्स क्या करते हैं? ये नोट्स सॉइल की फर्टिलिटी को रिस्टोर करते हैं। कैसे? ये हवा से नाइट्रोजन को खींचते हैं, ये हवा से नाइट्रोजन को खींचते हैं। इस प्रोसेस को कहा जाता है नाइट्रोजन फिक्सेशन। तो ये क्या करते हैं? ये सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ाते हैं, ठीक है। तो जनरली इनको क्या किया जाता है? जनरली इनको दूसरी क्रॉप्स के साथ एक रोटेशन में उगाया जाता है, ठीक है। That's why pulses. अब हम बात करते हैं food crops other than grains, यानी कि अनाज के अलावा जो भी फूड क्रॉप्स हैं उनकी बात करें। शुगर केन यानी कि गन्ना, ऑयल सीड्स, टी, कॉफी और हॉर्टिकल्चर क्रॉप। तो भाई सबसे पहले हम बात करेंगे गन्ने की, <laughs> शुगर केन की। मौसम आने वाला है, गर्मी आने वाली है, ठीक है, गन्ने का जूस मिलेगा। तो गन्ने को कितना टेम्परेचर चाहिए? 21 से लेके 27 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए होता है इसको। इसको भी एक हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए होता है, गर्म मौसम और ह्यूमिडिटी भी इसको अच्छी खासी चाहिए होती है। रेनफॉल कितनी चाहिए? 75, सॉरी 75 से लेके 100 सेंटीमीटर तक इसको रेनफॉल चाहिए होती है। डीप रिच लोमी सॉइल होती है उसमें काफी अच्छे से होता है। Top sugar cane producing state में यूपी सबसे टॉप पे आ जाता है, फिर महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक, फिर तमिलनाडु और फिर उसके बाद में बिहार। ये कुछ top, uh, sugar cane producing states हैं। अब ब्राजील के बाद में इंडिया का जो नंबर है वो सेकंड है। ब्राजील सबसे लार्जेस्ट, uh, जो है वो शुगर केन का प्रोड्यूसर है, लेकिन इंडिया का जो नंबर है ब्राजील के बाद यानी कि सेकंड नंबर पे आता है। अलग अलग ही तरह की वाइड वैरायटी ऑफ सॉइल्स पे, यानी कि अलग अलग रेंज में आप इसको उगा सकते हैं। वाइड रेंज ऑफ सॉइल, किसी भी सॉइल में मतलब जनरली आप इसको उगा सकते हैं, सैंडी से लेके लोमी से लेके क्ले से लेके लोमी तक, इस तरह। लेकिन उनमें वेल ड्रेन होना चाहिए, यानी कि उनमें पानी की जो निकासी है वो प्रॉपर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि भाई पानी उसमें जमा हुआ है तो उस केस में गन्ने की फसल आपकी अच्छे से नहीं हो पाएगी, ठीक है। अब एक और चीज भाई, इसमें मैनुअल लेबर काफी ज्यादा लगता है, यानी कि आपको मजदूरों की जरूरत बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि आप इसको प्लांट कर रहे हैं, आप इसको हार्वेस्ट कर रहे हैं, दोनों केसेस में मशीन्स का इंडिया में ज्यादा यूज नहीं किया जाता। अब ये बहुत सारी चीजों के लिए प्राइमरी सोर्स होता है, यानी कि शुगर, चीनी तो आपको पता ही है, फिर उसके बाद गुड़ आ जाता है हमारा, यानी कि जैगरी, उसका भी प्राइमरी सोर्स है, ठीक है। ये खंडसारी जिसको शुगर के सब्स्टिट्यूट के तौर पे हम लोग इस्तेमाल करते हैं, खांड बोलते हैं, ये हो गया। और ये हो गए मोलेसेस, ये सिरप टाइप का होता है, ये भी जनरली आपका शुगर के सब्स्टिट्यूट में कई जगह यूज किया जाता है।
फिर आ जाते हैं ऑयल सीड्स। ऑयल सीड्स यानी कि जिनसे तेल निकाला जाता है, है ना। टेम्परेचर कितना चाहिए? 15 से ले से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस तक। रेनफॉल कितनी चाहिए? 30 से लेकर 75 सेंटीमीटर तक एनुअल रेनफॉल चाहिए। सॉइल कैसी है भाई? लोमी सॉइल भी हो सकती है, क्लेई भी हो सकती है और well drained sandy loamy soil भी हो सकती है। अब top oil producing, you know oil seed producing states की बात करें तो सबसे ज्यादा एमपी में होते हैं, उसके बाद राजस्थान, उसके बाद गुजरात, फिर महाराष्ट्र और उसके बाद होते हैं यूपी। ये रैंकिंग है इनकी, ठीक है। अब अगर हम सबसे पहले बात करते हैं ग्राउंड नट की, यानी कि मूंगफली। मूंगफली हो गई, सनफ्लावर हो गया, सनफ्लावर हो गया, mustard, linseed, soybean, castor, sesamum, niger वगैरह ये सारी आ जाती है। यानी कि ये सारे के सारे आपके कॉमन ऑयल सीड हैं जो इंडिया में प्रोड्यूस किए जाते हैं, ठीक है। मेजोरिटी ऑफ देम यानी कि ये एडिबल की कैटेगरी में आते हैं। एडिबल मतलब इनको हम खाने में इस्तेमाल करते हैं, तेल के तौर पे या फिर दूसरे तरीके से हम इसको इस्तेमाल करते हैं, कुकिंग मीडियम्स में इनको इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कुछ जो है आपके वो अलग अलग फैक्ट्रीज में भी यूज किए जाते हैं, यानी कि साबुन बनाने के लिए, कॉस्मेटिक्स बनाने के लिए और भी फर्दर कई सारी चीज़ों के लिए इनको इस्तेमाल किया जाता है। हाँ, तो हम सबसे पहले बात कर रहे थे ग्राउंड नट की, ठीक है। ग्राउंड नट जो है ये आती है भाई हमारी खरीफ की कैटेगरी, ठीक, खरीफ की कैटेगरी में आती है। और इंडिया में जितना भी हमारा ऑयल सीड उगाया जाता है उसका जो हाफ है, उसका हाफ है भाई हमारी मूंगफली। सारे आपके ऑयल सीड्स एक तरफ और ग्राउंडनट जो है एक तरफ। इसको आंध्र प्रदेश में उगाया जाता है, तमिलनाडु में उगाया जाता है, कर्नाटक में, गुजरात में और महाराष्ट्र, इन स्टेट्स में उगाया जाता है इसको। उसके बाद आपका लिनसीड आ जाता है, लिनसीड और मस्टर्ड इनको जो है राबी के सीजन में उगाया जाता है, ठीक है। फिर आ जाता भाई हमारा सीजमम, सीजम जिसे बोला जाता है, ये आपका नॉर्थ इंडिया में खरीफ के तौर पे उगाया जाता है, ठीक है, और साउथ इंडिया में इसको राबी के सीजन में उगाया जाता है, ठीक है। फिर आ जाते हैं कैस्टर की सीड, इसको अरंडी बोलते हैं, कैस्टर की सीड्स होते हैं, ये आपके दोनों राबी प्लस खरीफ दोनों में इसको उगाया जाता है, ठीक है। तो ये बेसिकली ऑयल सीड्स का सिनेरियो था इंडिया के रिस्पेक्ट। अब नेक्स्ट आते हैं टी, यानी कि चाय, चाय ठीक है, मेरी सबसे फेवरेट। तो इसको टेम्परेचर चाहिए होता है 20 से लेके 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, इसको माइल्ड टेम्परेचर चाहिए होता है। रेनफॉल थोड़ी ज़्यादा चाहिए होती है, 150 से लेके 300 सेंटीमीटर। स्टार्टिंग में हमने प्लांटेशन की बात की थी, है ना। अब सॉइल कैसे चाहिए? सॉइल इनको चाहिए डीप, फर्टाइल, यानी कि ऑर्गेनिक कंटेंट ज़्यादा होनी चाहिए, वेल ड्रेन्ड यानी कि प्रॉपरली ड्रेन्ड भी होना चाहिए, जिसमें हमस ज़्यादा है, यानी कि ऑर्गेनिक कंटेंट ज़्यादा है, ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होना चाहिए। टॉप टी प्रोड्यूसिंग स्टेट में सबसे पहला आ जाता है असम, फिर आ जाता है वेस्ट बंगाल और फिर आता है तमिलनाडु।
India second largest producer है टी का, ठीक है। ब्रिटिश जो है उन्होंने इंडिया के ईस्टर्न हिल्स पे इसको स्टार्ट करवाया था, इंट्रोड्यूस किया था। यहाँ पर मैंने आपको पहले चैप्टर में बताया था द्वार फॉर्मेशन होता है, है ना। तो दुआर formation is ideal for tea plantation, ठीक है। यहाँ पर ह्यूमिड क्लाइमेट होता है, इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड रेनफॉल होती है जो साल के बारह महीने थोड़ी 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 होगी होती रहती है। वाटर लॉगिंग यहाँ पे नहीं होती, पानी जो है वो नहीं जमता, और तो एक तरह की टेरेस फार्मिंग का ही ये टाइप होता है। थोड़ा हल्का हल्का जो टेरेस फार्मिंग होती है वो यहाँ पर स्लोप्स पे की जाती है। लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री होती है, काफी ज्यादा you know cheap skilled labour चाहिए होता है। इसके साथ साथ फ्रेशनेस मेंटेन करने के लिए जो इंडस्ट्री यानी कि जो टी की आपकी फैक्ट्री है वो आपकी टी प्लांटेशन में ही लगाई जाती है। नेक्स्ट आता है कॉफी। कॉफी भी फेवरेट है <laughs> कॉफी भी बहुत ज्यादा फेवरेट है। सुबह उठो ब्लैक कॉफी भी हो, that is a favourite, ठीक। तो कॉफी की बात करें तो कॉफी को टेम्परेचर चाहिए होता है पंद्रह से लेके अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस। रेनफॉल इसको भी अच्छी खासी चाहिए, डेढ़ सौ से लेके दो सौ पचास सेंटीमीटर तक। Well drained deep friable loamy soil जो होती है काफी आइडियल होती है इसके लिए। और टॉप कॉफी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स है भाई आपके कर्नाटक, कर्नाटक के बाद में केरला, केरला के बाद में तमिलनाडु। ये आपके तीन मेजर कॉफी प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं। इंडिया जो है वो सेवंथ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कॉफी का, ठीक है। कॉफी सबसे पहले इंडिया में कहाँ इंट्रोड्यूस की गई थी? सबसे पहले कॉफी इंट्रोड्यूस की गई थी इंडिया में बाबा बुदान हिल्स, ठीक है। उसके बाद में ये आपकी बेसिकली यमन, यमन जो है यहाँ से इंडिया में बाबा बुदान हिल्स पे इंट्रोड्यूस की गई थी। यहाँ पर प्लांटेशंस लगाए। यहाँ के जो हिल्स हैं उन हिल्स में काफी शेड है, यानी कि यहाँ के जो पेड़ हैं वो एक प्रॉपर कैनोपी बनाते हैं, एक छाता टाइप का बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ के जो पेड़ हैं वो एवरग्रीन की कैटेगरी में आते हैं। नीलगिरी हिल्स के आसपास जो है एवरग्रीन की कैटेगरी में आते हैं। लेग्यूमिनस ट्रीज होते हैं, मैंने आपको बताया था लेग्यूमिनस यानी कि इनके जो ट्रीज होते हैं उनमें नोट्स होती हैं रूट्स में और ये नाइट्रोजन को हवा से खींचते हैं, ठीक है। तो एक आइडियल कंडीशन बता बनाते हैं कॉफी कल्टीवेशन के लिए, इसीलिए इन्हीं जो हिली एरियाज में जो नीलगिरी और ये बाकी के पहाड़ हैं यहाँ पर आपकी कॉफी की काफी ज्यादा कल्टीवेशन होता है, यहाँ पर काफी ज्यादा प्लांट्स हैं। एक वैरायटी आती है जिसको अरेबिका कहा जाता है, ये काफी प्रीमियम वैरायटी होती है और ये इंडिया में ही कल्टीवेट की जाती है और ये आपकी थ्रू आउट द वर्ल्ड काफी ज्यादा वेल नोन है। अब उसके बाद आते हैं भाई हम हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स पे। तो हॉर्टिकल्चर आपकी वो ब्रांच है एग्रीकल्चर की जो किस किस चीज से डील करती है, फ्रूट्स के कल्टीवेशन के साथ, वेजिटेबल्स के कल्टीवेशन के साथ, यानी कि फल फ्रूट हो गए हमारे, सब्जियां हो गई, और ऑर्नामेंटल प्लांट्स यानी कि जो सजावटी प्लांट्स होते हैं वो हो गए, और कुछ आपके मेडिसिनल प्लांट्स होते हैं उनके लिए भी यूज की जाती है, ठीक।
कैपिटल और लेबर इंटेंसिव एग्रीकल्चर है, यानी कि मैनुअल लेबर काफी ज्यादा लगते हैं, पैसा भी बहुत ज्यादा इन्वेस्ट करना पड़ता है, कल्टीवेशन, प्रोडक्शन, सेल वगैरह सारा का सारा इसमें करना पड़ता है, यानी कि जड़ी बूटियां यानी कि हर्ब्स भी इसमें शामिल हो जाती हैं, ठीक है। ऑर्नामेंटल और एक्सोटिक प्लांट्स जो काफी खास प्लांट्स होते हैं वो सब इसमें आ जाते हैं, फ्लावर्स वगैरह सब कुछ इसमें आ जाता है। अब इंडिया में आप लोगों को पता है भाई इंडिया का एग्रो क्लाइमेट बहुत डाइवर्स है। अगर आप, अ, वेस्ट की तरफ देखोगे तो भाई यहाँ पर मार्शी लैंड्स आ गए, ऊपर डेजर्ट आ गया, नॉर्थ की तरफ देखोगे तो यहाँ माउंटेन्स आ गए, बीच में आपके, अ, प्लेट्यूज आ जाते हैं, कोस्टल एरियाज हैं, उसके बगल में पहाड़ हैं। तो इंडिया के एग्रो क्लाइमेट्स बहुत ज़्यादा है, तो ये काफ़ी हाईली फेवरेबल होता है अलग-अलग तरह की हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स को उगाने के लिए, लाइक फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, मसाले हो गए, स्पाइसेस वगैरह, ठीक है, और भी रूट ट्यूबर्स हो गए, ऑर्नामेंटल एरोमेटिक प्लांट्स हो गए, मेडिसिनल प्लांट्स हो गए, हर्ब्स हो गई, ये सब के लिए। और प्लांटेशन क्रॉप्स भी आ जाती हैं भाई आपकी, लाइक कोकोनट, हम नारियल वगैरह भी उगा सकते हैं, ठीक है, कैशू वगैरह, काजू वगैरह, कोकोआ वगैरह, कॉफ़ी के लिए ये सब उगाया जाता है। इंडिया का शेयर अगर वर्ल्ड फ्रूट और वेजिटेबल प्रोड्यूसर्स में देखा जाए तो वो है टोटल टेन परसेंट, ठीक है, टेन परसेंट है भाई फ्रूट के मामले में, और thirteen point twenty five percent है इंडिया का वेजिटेबल्स को प्रोड्यूस करने के मामले में। इंडिया ओवरऑल रैंक इंडिया की कौन सी है? ओवरऑल रैंक इंडिया की आती है second largest producer of fruits and vegetables. तो मतलब हमारे net sown area, net sown area का कितना एरिया जिसमें हम हॉर्टिकल्चर करते हैं वो आ जाता है twenty four point ninety two million hectare. इतना इलाका जो है वो हमारा हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स में आ जाता है। अब इसके बाद में कुछ स्पेसिफिक बात कर लिए, जैसे मैंगोज की बात कर लीजिए, ये कहाँ उगाए जाते हैं? ये हमारे महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश एंड वेस्ट बंगाल में उगाए जाते हैं। ऑरेंजेस यानी कि संतरे, इनको हम नागपुर और चेरापूंजी में। फिर उसके बाद में आ जाते हैं बनानाज यानी कि केले, तो भाई केले हो जाते हैं केरला के, ठीक है, मिजोरम के, और उसके साथ में महाराष्ट्र और तमिलनाडु। फिर लीची और अमरूद यानी कि गुआवा, ये कहाँ उगाए जाते हैं? यूपी एंड बिहार में। पाइनएप्पल्स यानी कि अनानास, ये हो जाते हैं भाई हमारे मेघालय में। फिर उसके बाद ग्रेप्स यानी कि अंगूर आंध्र प्रदेश एंड महाराष्ट्र में। एप्पल्स और पियर्स और एप्रिकॉट्स एंड वॉलनट्स, ये J and K and Himachal Pradesh, ठीक है। तो ये है हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स की वेराइटीज।
अब नॉन फूड क्रॉप्स की बात करें तो भाई सबसे पहले तुम्हारी रबर आ गई और दूसरी आएगी फाइबर क्रॉप्स। सबसे पहले रबर की बात करते हैं तो रबर जो है ना, इसको 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर का टेम्परेचर चाहिए और इसको भी एक ह्यूमिड और मॉइस्चर भरा क्लाइमेट चाहिए, यानी कि ह्यूमिड और मॉइस्ट क्लाइमेट इसको चाहिए ही चाहिए। सॉइल कौन सी भाई? Rich well drained alluvial soil. जो आपकी एलुवियल सॉइल होती है वहां पर प्रॉपरली निकासी की फैसिलिटी होनी चाहिए, यानी कि वाटर लॉगिंग नहीं होनी चाहिए। केरला जो है भाई वो लीडिंग प्रोड्यूसर है, उसके बाद में तमिलनाडु आ जाता है और फिर आ जाता है कर्नाटक, ठीक है। ये आपका इक्वेटोरियल क्रॉप्स की कैटेगरी में आता है, यानी कि ऐसे एरिया जो आपके इक्वेटर से आसपास है वहां पर रबर का प्रोडक्शन काफी अच्छे से होता है। लेकिन इंडिया जैसी ट्रॉपिकल कंट्री है ना, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से नीचे वाले इलाके और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर लगे हुए इलाके हैं, वहां पर भी, यानी कि tropical as well as sub tropical areas, यहाँ पर भी स्पेशल कंडीशंस में रबर का प्लांटेशन किया जाता है। इंडस्ट्रीज के लिए रबर एक वाइटल रॉ मटेरियल के तौर पे काम करता है। नेक्स्ट आती है फाइबर क्रॉप्स। फाइबर क्रॉप्स में चार मेजर क्रॉप्स आती हैं, कॉटन, कपास, जूट, हेम्प और नेचुरल सिल्क। नेचुरल सिल्क तो भाई हमें पता ही है। हेम्प जो है भाई ये होता है आपका कैनाबिस, यानी कि गांजा वगैरह, सरकार इसको प्रोड्यूस करवाती है लाइसेंस वगैरह देके। हम बात करेंगे कॉटन की। सबसे पहले कॉटन को चाहिए होता है 21 से लेके 30 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर, रेनफॉल 50 से लेके 100 सेंटीमीटर, यानी कि ब्लैक सॉइल में ये काफी अच्छे से उगता है, है ना। डेक्कन प्लेट्यू की जो वेल ड्रेन्ड ब्लैक सॉइल है, ये आपका डेक्कन के ऊपर पेनिनसुलर प्लेट्यू की, यहाँ पर ही काफी अच्छे से उगाया जाता है। टॉप प्रोड्यूसिंग स्टेट में सबसे पहले गुजरात आ जाता है, सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र आ जाता है, तीसरे नंबर पे तेलंगाना आ जाता है, चौथे नंबर पे भाई आंध्र प्रदेश वाला चौथे नंबर पे भाई, चौथे नंबर पे आंध्र प्रदेश आ जाता है, पांचवे पे भाई हमारा आता है राजस्थान, ठीक है। ये top cotton producing producing states है। कॉटन इंडिया में ओरिजिनेट हुई थी, कॉटन एक मेजर रॉ मटेरियल है कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए, है ना। कॉटन को तकरीबन 210 फ्रॉस्ट फ्री डेज चाहिए होते हैं, 210 दिन, यानी कि मैच्योर होने में काफी ज्यादा टाइम लगता है, अच्छी खासी सनलाइट चाहिए होती है, फिर आपकी कॉटन बॉल्स ऐसे बन जाती है, है ना। ये आपकी एक खरीफ की क्रॉप है जिसको 6 से 8 महीने लगते हैं प्रॉपरली मैच्योर होने के लिए। नेक्स्ट हम आते हैं सबसे लास्ट पे, that is jute. तो ये जो जूट है इसको चाहिए होता है 25 से लेके 35 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, रेनफॉल भी 150 से लेके 250 सेंटीमीटर इसको रेनफॉल चाहिए होती है। वेल ड्रेन्ड एलुवियल सॉइल इसको चाहिए होती है, ठीक है। वेस्ट बंगाल जो है वो लीडिंग प्रोड्यूसर है। इसके बाद वही हमारा बिहार आ जाता है, बिहार के बाद में थर्ड नंबर पे हमारा असम आ जाता है, फिर हमारा आंध्र प्रदेश आ जाता है और उसके बाद उड़ीसा आ जाता है। मैं पहली रैंकिंग से बच जाता, ठीक है, मैं रिसेंट रैंकिंग बता रहा हूँ, तो ये हिसाब से आ जाता है। ये आपका कहाँ कहाँ पर सिचुएटेड है? जनरली जो हमारा ईस्टर्न इंडिया है यहाँ पर ये मेजरली कंसंट्रेटेड है, क्योंकि यहाँ की जो रिच एलुवियल सॉइल है ये काफी सुटेबल होती है इसके लिए, ठीक है। जो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है ये काफी ज्यादा सुटेबल होता है इसके लिए। ये इंडिया बेसिकली जो है ना जूट प्रोड्यूसर में सबसे ज्यादा लीड करता है, है ना। जूट को हम गोल्डन फाइबर भी बोलते हैं, लेकिन काफी ज्यादा कंपटीशन भी मिल रहा है इंडिया को। ये मैं आपको मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में बताऊंगा उसके बारे में। तो ये आपके जो गनी बैग्स होते हैं, ये बोरे होते हैं, इनको बनाने के लिए यूज किया जाता है। मैट्स हो गए, रोप्स हो गए, कारपेट्स हो गए, बाकी चीजों को बनाने के लिए जूट का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी कॉस्ट काफी ज्यादा हाई होती है, तो सिंथेटिक फाइबर्स हो गए, ये बाकी चीजों के नायलॉन वगैरह, उनको ज्यादा प्रेफर किया जाता है। लेकिन गवर्नमेंट की हमारी पॉलिसीज कुछ ऐसी बना दी गई है जिनकी वजह से आप जो है जूट हम जितना कंज्यूम कर रहे हैं, सॉरी प्रोड्यूस कर रहे हैं, उतना ज्यादा हम देश में कंज्यूम भी करते जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा एग्रीकल्चर का जो चैप्टर है वो काफी हद तक खत्म हो गया है। अगले चैप्टर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है इंडियन एग्रीकल्चर से रिलेटेड हम उनको कवर करेंगे, ठीक है मित्र, जय हिंद।